नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको स्टार मार्क कर लो। इस तरीके के क्वेश्चन आपको डिमांड फंक्शन का दिया जा सकता है, प्रोडक्शन फंक्शन का भी दिया जा सकता है, और ये वाला जो क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं ये सप्लाई फंक्शन का क्वेश्चन है। तो सिंपली देखो क्या करना है यहाँ पे। यहाँ पे आपको जो दिया है वो इक्वेशन दिया है, क्वांटिटी इज इक्वल टू, तो ये क्वांटिटी जो है ये सप्लाई कितना किया जाएगा ऐसा पूछा गया है आपको। तो यहाँ पे फंक्शन दिया है देखो minus hundred plus ten P, P के जगह आपको रिप्लेस करना है फिफ्टीन को। तो जब प्राइस फिफ्टीन है तो कितना क्वांटिटी सप्लाई होगा ये आप पहले फाइंड आउट कर लो। तो चलो इस इक्वेशन में हम वैल्यूज पुटअप कर देते हैं। मैं यहीं पे सॉल्व कर रहा हूँ, माइनस हंड्रेड प्लस अगर पी के जगह फिफ्टीन पुटअप किया तो वन फिफ्टी हो जाएगा, and thereby answer will be fifty quantities. ठीक है, तो क्वांटिटी कितना हो जाएगा फिफ्टी, जब प्राइस पंद्रह है क्वांटिटी हो जाएगा फिफ्टी। अब इसी को इसके जगह प्राइस अपन फोर्टीन कर लेते हैं, प्राइस अपन फोर्टीन कर लेते हैं क्योंकि पॉइंट इलास्टिसिटी मेथड बोला है तो छोटा सा चेंज अपने को करना है प्राइस में, तो यहाँ पे कर लिया। अगेन सेम इक्वेशन, तो यहाँ पे क्वांटिटी हो जाएगा फिफ्टी। अब डेटा रेडी है मेरे पास, तो देखो जब क्वांटिटी और प्राइस का अपना जो इलास्टिसिटी का निकालने का जो तरीका है वो अपन ने मैकेनिकल बना लिया था। तो ओरिजिनल क्वांटिटी आपके पास है और ये न्यू है और ये चेंज आ जाएगा। तो ओरिजिनल कितना है आपके पास क्वांटिटी पचास, तब प्राइस कितना था पंद्रह, प्राइस हो गया फोर्टीन तो क्वांटिटी हो गया फिफ्टी, तो चेंज आया टेन का, यहाँ पे चेंज आया वन का। परसेंटेज में चेंज निकाल लो, परसेंटेज में चेंज निकाल लो, तो ten divide by fifty percent, ten divide by fifty percent, ten divide by fifty percent, तो ये आया ट्वेंटी परसेंट एंड नीचे वन डिवाइड बाई फिफ्टीन परसेंट, तो ये आया six point six seven percent. तो twenty divide by six point six seven percent is equal to two point nine nine, two point nine nine आएगा। तो रफली that becomes equal to three. अब यहाँ पे दो चॉइसेस है आपके पास, माइनस थ्री और थ्री। अब अपना चॉइस जो रहेगा वो डी रहेगा, पॉजिटिव वाला elasticity, since this is being supply का क्वेश्चन, सप्लाई की इलास्टिसिटी पूछा था ना, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, तो ये पूछा था। तो प्राइस और क्वांटिटी के बीच में डायरेक्ट रिलेशन होता है सप्लाई में, तो यहाँ पे आंसर आपका पॉजिटिव थ्री लेना है। ऑलराइट डन। इस क्वेश्चन को अच्छे से करिए।